Welcome to cooking shooking with Priya. आज मैं आपको fafda बनाना बताऊंगी। ये gujrati डिश है। इसे तीखी हरी मिर्च और गर्मा गर्म जलेबी के साथ खाया जाता है। ये डिश खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, लेकिन इसको बनाते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, तो कुछ टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए बिना समय गवाए हमारा वीडियो शुरू करते हैं। वन कप मैंने यहाँ पर लिया है बेसन, टू टीस्पून हमें चाहिए तेल, हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर लिया है नमक, हाफ टी स्पून हमें चाहिए पापड़ खार, यह आसानी से मार्केट में मिल जाता है। हाफ टी स्पून से कम मैंने यहाँ पर लिया है हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून से कम मैंने यहाँ पर लिया है अजवाइन। अब हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन ज़्यादा मोटी नहीं लेनी है, हमें बारीक अजवाइन ही लेनी है। पापड़ खार भी हम इसमें मिक्स कर लेते हैं और हम ऐड करेंगे नमक, हल्दी पाउडर और ऐड करेंगे हम तेल। इसमें घी हमें नहीं डालना है, हमें तेल का ही यूज़ लेना है। सभी को अच्छे से हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा मोयन हमें इसमें नहीं चाहिए, बस मुट्ठी बन जानी चाहिए, उतना ही मोयन हमें इसमें डालना है। सभी को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। पानी इसमें कम ही जाता है, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करेंगे। इस तरह का हमें डो तैयार करना है, मीडियम सॉफ्ट डो। अब वन एट टीस्पून मैं इसमें तेल ऐड करूंगी और एक बार फिर से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल हमें इसको अच्छा और लचीला बनाना है, बिल्कुल सॉफ्ट बना के हमें इसको तैयार करना है। तो थोड़ी देर के लिए हम इसको मसल मसल के अच्छी तरह से सेट करेंगे इसको। इस तरह मैंने इसको मसल मसल के चिकना किया है, क्योंकि बेसन जो है हाथों पे चिपकता है, तो थोड़ा सा मैंने इसमें वन टीस्पून तेल ऐड किया था। तो कुल मिलाकर हमने यहाँ पे थ्री टीस्पून तेल ऐड किया है इसमें। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। थोड़ी सी हाथ पे हम चिकनाई लगा लेते हैं और इसको हम इस तरह लंबा करेंगे और जितनी साइज के हमें फाफड़े बनाने हैं उतनी साइज की हम इसकी बॉल बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं मीडियम साइज के बनाऊंगी। तो इस तरह हम इसकी सारी बॉल बना लेते हैं और इनको हम ढक के रख देंगे ताकि ये सूखे नहीं। एक एक बॉल उठाएंगे और अच्छी तरह से हम इनको इस तरह गोल करेंगे। गोल करते हुए हमें इसको इस तरह लंबा लेना है।
इस तरह हमें इसको ओवल शेप में करना है। इस तरह हम करेंगे इसको। मैंने यहाँ पर लकड़ी का ये बोर्ड लिया है, आप चाहे तो लकड़ी का पाटा या कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन बनाना हमें लकड़ी के पाटे पे ही है, क्योंकि दूसरे पे बनाएंगे तो वो चिपकेगा नहीं और अच्छी तरह से हमारे फाफड़े तैयार नहीं होंगे। तो ये खास बात है कि जब भी हम फाफड़े बनाएंगे तो लकड़ी के पाटे या बोर्ड पे ही हम इनको बनाएंगे। बिल्कुल जरा सा मैं इसको ग्रीस करूंगी, ज्यादा हमें नहीं करना है, बिल्कुल हल्की सी चिकनाई देंगे हम। जो लोई हमने ली थी वो यहाँ पे रखेंगे, इस तरह हम रखेंगे और इस तरह हल्का सा प्रेस करते हुए आगे की ओर हमें इसको इस तरह दबाते हुए बनाना है। ये देखिए बड़ी आसानी से बन जाता है, आप देख सकते हैं। इस तरह हम दूसरा भी बना लेंगे, एक और हम बनाते हैं। इस तरह हमें इसको इस तरह प्रेस करना है पहले, और फिर पीछे की ओर से धक्का देते हुए हमें आगे की ओर ले जाना है और इस तरह हमें धीरे धीरे प्रेस करते हुए इसको बनाना है। ये देखिए आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत ही हाथ पे चिपकता लेकिन जो है निकल जाता है। हलवाई लोग तो इससे बड़े बड़े बनाते हैं, उनके पास बड़ी बड़ी कढ़ाई होती है, लेकिन हमारे पास घरों में इतनी बड़ी कढ़ाई नहीं मिल पाती है तो हम इस साइज के बनाते हैं। अब नाइफ की मदद से हम इसको निकाल लेंगे। इस तरह बड़े आसानी से निकल भी जाते हैं। ये देखिए, और इनको हम तेल में फ्राई करेंगे। ये देखिए गैस पे मैंने पैन रख दिया है और उसमें मैंने तेल ऐड कर दिया है। पैन यदि आपके पास चौड़ी हो तो आप चौड़ी ही ले, जिससे आसानी से जो है फाफड़े जो है हमारे बन जाएं। तो तेल अच्छा गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें फ्राई करेंगे। तेल अच्छा गर्म हो गया है तो एक एक करके हम इसमें डालेंगे। इस तरह हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है और एक बार पलट देंगे। ये देखिए कितने अच्छे फाफड़े हमारे बनकर तैयार हुए हैं, आप देख सकते हैं। बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बिल्कुल लंबे लंबे फाफड़े जो है हमारे बने हैं। दोनों साइड से जब ये अच्छी तरह से सीख जाएगा तो हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह हमें सारे फाफड़े बनाने हैं। फाफड़े सीख गए हैं तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। आप देखिए fafda बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा fafda हमारा बना है, आप देख सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। बस बनाते समय हमें इतना ही ध्यान रखना है कि इसका जो हम डो लगाएंगे वो ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है और इसको अच्छी तरह से मसल मसल के चिकना करना है। और जब भी हम दूसरा fafda बनाएंगे तो नीचे का जो बोर्ड है, जो पाटा हमने लिया है, उसको अच्छे से क्लीन करेंगे, फिर हम दूसरा बनाएंगे। बिल्कुल हमें नींबू के आकार की छोटी छोटी लोई बनाकर ही fafda बनाना है ताकि फाफड़े की जो थिकनेस है बिल्कुल परफेक्ट रहे। और fafda जब हम फ्राई करेंगे तो वो तलते समय मुड़ना नहीं चाहिए, इस बात का भी आप खास ध्यान रखें।
हमें पहले से बना के नहीं रखने हैं, एक एक हम बनाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। वैसे तो फाफड़े को एक खास तरह की चटनी बनती है बेसन की, उसके साथ खाया जाता है, लेकिन अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है तो मैं वो नहीं बना रही हूँ। उसका वीडियो मैं जरूर ही अपलोड करूंगी। लेकिन मैंने इसको एक जगह हरी चटनी और मीठी चटनी के साथ खाया था, बहुत ही टेस्टी लगा था। इसको खाने के लिए हम फाफड़े पर बारीक कटे प्याज, हरी मिर्च और चटनी लगाकर खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। उम्मीद है आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना न भूलें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उन्हें देख सकते हैं। यदि आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर पर फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. आपका दिन शुभ रहे।